नमस्कार दोस्तों, आज आपके लिए लेके आए हैं चीन की विस्तारवादी नीति। तो चीन किस तरह से देशों पे कब्जा करता है, उसका एक लंबा चौड़ा इतिहास है। तो चीन ने कई मुल्कों पे कब्जा किया है, जो दक्षिणी मंगोलिया था, इसको इनर मंगोलिया कहते हैं। इस पे हो गया, पूर्वी तुर्किस्तान पे हो गया, तिब्बत पे हो गया, मकाऊ पे, हांगकांग पे और ताइवान पे भी ये अपना कब्जा मानता है। और इसी तरह से इसने लद्दाख के अक्साई चीन इलाके पे भी हमारे देश में कब्जा किया है। नेपाल में भी ये काफ़ी जगह पे नेपाल की ज़मीन को अपना बताता है। उसी तरह से ये भारत के अरुणाचल राज्य में भी तवांग वाले इलाके को अपना बताता है। और इसका सिर्फ भारत या दक्षिण एशियाई देशों के साथ ही नहीं, रूस के साथ भी इसका लैंड से संबंधित दिक्कत है, जापान के साथ है, दक्षिण चीन सागर में इसका बाकी देशों के साथ विवाद है, जहाँ दक्षिण चीन सागर में इसने अपना द्वीप बनाया है, एक कृत्रिम द्वीप बनाया है, जिससे इसने अपनी समुद्री सीमा को बढ़ाने का काम किया है। तो ये एक्चुअल चाइना था जो 1948 में ये रेड कलर का था, जो वो एक्चुअल चाइना था, बाकी ये छोटे-छोटे बाकी देश थे। तो इसने किस तरह से बाकी देशों पे कब्जा किया? सबसे पहले इसने ईस्ट ईस्ट तुर्किस्तान पे कब्जा किया। ईस्ट तुर्किस्तान तुर्की मूल के लोगों का एक देश था, जिसको ये आज सिंजियांग कहते हैं। तो यहाँ पे तुर्की मूल के लोग थे जो अपनी संस्कृति के हिसाब से चलते थे, जिनको उइगर मुसलमान कहते हैं। तो उइगर मुसलमानों पे ये बहुत अत्याचार करता है। यहाँ की आबादी का लगभग 40 से 45 परसेंट उइगर मुसलमान हैं। पहले इनकी संख्या ज़्यादा थी, तो कहा जाता है यहाँ लाखों मुसलमानों की हत्या की गई चीन के द्वारा। तो इस तरह से चीन ने ये पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना कितना इधर हमारी तरफ बढ़ता चला गया, तो इसने काफ़ी देशों पे कब्जा किया। ये रेड कलर में ईस्ट ईस्ट तुर्किस्तान है, जिसको सिंजियांग कहते हैं। ये इनर मंगोलिया है, जो मंगोलिया देश का ही पार्ट था। मंगोल साम्राज्य के अंतर्गत ही मंगोलिया देश का पार्ट था और इस पे चीन ने कब्जा करके इसको अपना हिस्सा बना दिया। तो यहाँ की जो मैक्सिमम आबादी थी वो मंगोलियन थी और अब यहाँ धीरे-धीरे जो चीनी हान समुदाय है उसकी बाहुल्यता बढ़ रही है। इसके अलावा इसने तिब्बत पे भी कब्जा किया। तिब्बत पे शुरुआती दौर में इसने तिब्बत को एक तरह से कोई वो नहीं किया था, लेकिन धीरे-धीरे इसने तिब्बत पे सैन्य तरीके से हमला किया। पहले एक इसको एक स्वायत्त प्रांत का दर्जा दिया गया है, लेकिन इसने पूरे तिब्बत में अपने हिसाब से सारी चीज़ें चलाई। वहाँ के लोगों का माइंड वॉश किया, जो वहाँ के मूल निवासी थे, जो उनकी सभ्यता थी उसको बदलने की कोशिश की। और इसी के तहत ही अरुणाचल को भी अपना हिस्सा बताता है। जो अरुणाचल प्रदेश है, हमारे देश का हिस्सा, भारत का हिस्सा, उसको ये अपना हिस्सा बताता है तिब्बत के बलबूते। तो तिब्बत के जो धर्मगुरु हैं दलाई लामा, वहाँ के सबसे बड़े नेता, उन्होंने कहा था कि अगर चीन तिब्बत को पूरी तरह से अपने कब्जे में कर लेगा तो वो भारत के लिए सबसे बड़ी समस्या बनेगा। और ये चीज़ आज साबित हो रही है कि चीन भारत के काफ़ी इलाकों पे अपना दावा करता है, आए दिन सैन्य झड़पें होती रहती हैं। नेपाल में भी इसका यही किस्सा है, जो नेपाल तिब्बत से लगा हुआ था, चीन के साथ नेपाल की सीमा नहीं हुआ करती थी, तिब्बत के साथ थी। तो आज ये नेपाल में भी काफ़ी इलाकों पे अपना दावा करता है और काफ़ी बार खबरें आती हैं कि इसने नेपाल के इलाके में अपना सैन्य ठिकाने बनाए हैं। इसके अलावा इसने मकाऊ और हॉन्गकॉन्ग पे भी कब्जा किया है। तो मकाऊ हॉन्गकॉन्ग समुद्र के किनारे बहुत छोटे-छोटे दो देश थे। तो इसको मकाऊ और हांगकांग, मकाऊ था जो वो पहले पुर्तगालियों के कब्जे में था, तो पुर्तगालियों ने इसको सन उन्नीस सौ सत्तानवे में चीन को सौंपा था। उससे पहले ये अलग देश था पुर्तगाल के अंडर। तो इस पे भी चीन ने अपना कब्जा कर दिया, यहाँ का जो भी व्यवस्था थी उसको बदल के अपनी कम्युनिस्ट चाइना के हिसाब से चला दिया। उसी तरह हांगकांग को उन्नीस सौ निन्यानवे में ब्रिटेन ने इस इस शर्त पे चीन के साथ, चीन को दिया था कि ये जो इसका लोकतांत्रिक राज्य है, ये लोकतांत्रिक रहेगा, चीन के साथ रहेगा, लेकिन लोकतांत्रिक तरीके से रहेगा। लेकिन अब इसने हांगकांग में भी अपने हिसाब से चलना शुरू कर दिया है और हांगकांग की राजनीति को बदल दिया है और यहाँ अपना वन पार्टी रूल ला दिया है। इस वजह से यहाँ काफ़ी प्रोटेस्ट भी हुए, अम्ब्रेला रिवोल्यूशन हुआ, उसके बाद भी प्रोटेस्ट होते जा रहे हैं और यहाँ बड़ी संख्या में लोगों को जेल में भर देता है। ये देखिए, ये रेड कलर में मकाऊ और हांगकांग है। ये ताइवान है, जो ताइवान देश है वो अभी भी आज़ाद देश है, लेकिन चीन इसको आज़ाद नहीं मानता है। कई देशों पे अपना आर्थिक और उस तरीके से दबाव बना के ये कहलाता है कि चीन ताइवान को चीन का हिस्सा मानिए। तो काफ़ी सारे देश भी मानते हैं ताइवान को चीन का हिस्सा, और भारत भी चाइना, वन चाइना पॉलिसी के तहत इसको ताइवान का हिस्सा मानता, चीन का हिस्सा मानता है। तो ताइवान का इतिहास कुछ इस तरह से था कि चीन के जो लोकतांत्रिक नेता थे वो पहले दावा करते थे कि चीन पूरा उनके हिसाब से चलेगा, और माओ से तुंग ने उनको हटा के, उनको भगा के ताइवान में भगा दिया था। तो अब ताइवान एक लोकतांत्रिक देश है, लेकिन चीन इस पे भी अपना दावा करता है। और ये देखिए अक्साई चीन है जो ये चाइना ने ऑक्यूपाई किया है, जम्मू कश्मीर राज्य का हिस्सा हुआ करता था। तो यहाँ चीन ने उन्नीस सौ बासठ से पहले इसको कब्जा कर दिया था। और अब इसके अंदर जो ये येलो कलर का लद्दाख हमारा देश है, येलो कलर और अक्साई चीन की इस पिंक कलर को अलग-अलग करता है। यहाँ भी ये आए दिन झड़पें करते रहता है, यहाँ भी नियंत्रण रेखा को नहीं मानता है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को नहीं मानता है।
तो ये देखिए, इसमें जो ये रेड मार्क है, ये भारत की मैकमोहन, ये आज की सीमा है। वैसे मैकमोहन लाइन तो अक्साई चीन भी उसमें भारत का हिस्सा था, तो ये इस रेड लाइन को भी नहीं मानता है। तो ये पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन देखिए किस तरह से है। जो चीन का पूर्वी भाग है, जो हान समुदाय का मेन गढ़ है, वो वहाँ जनसंख्या का डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा है। तिब्बत, सिंजियांग, इनर मंगोलिया, जो भारत की तरफ जितने भी प्रांत हैं इसके, यहाँ जनसंख्या वितरण बहुत कम है, जनसंख्या बहुत कम है यहाँ पे। और इस वजह से, और यहाँ जो ये इलाके हैं, यहाँ पे प्राकृतिक सोर्सेज, रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं इन सभी इलाकों में। तो इस वजह से इसने इन पे ज़बरदस्ती कब्जा किया है। यहाँ पे ये बिल्कुल जनता की आवाज़ को उठने नहीं देता है, जनता को दबा के रखता है, लोगों पे अत्याचार करता है। तो जैसा कि इसमें देखा जा सकता है कि पूर्वी भाग में एक हज़ार व्यक्ति पर किलोमीटर हैं और पश्चिमी भाग में पचास व्यक्ति पर किलोमीटर हैं, तो कितना बड़ा अंतर है। और पश्चिमी भाग का क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा है। ये देखिए, इस रेड मार्क से है जो चीन की पचास प्रतिशत पॉपुलेशन है वो इतने छोटे इलाके में है, जो ये आगे का रेड है, और जो ब्लू है ये बाकी इस इतने बड़े इलाके में, मतलब क्षेत्रफल के हिसाब से सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा क्षेत्रफल पे पचास प्रतिशत जनसंख्या रहती है। और जो मूल रूप से जो डोमिनेटिंग है, जो कम्युनिस्ट लोग हैं, वो पूर्वी भाग में रहते हैं पचास प्रतिशत इलाके पे, और डेवलप भी वही इलाका ज़्यादा है। तो इस तरह से चीन ने अपना कम्युनिस्टवादी विचारधारा, अपनी एक पार्टी रूल के हिसाब से लोगों पे बड़े अत्याचार किए हैं। और ये इस तरह से चलता रहा तो ये और और देशों पे भी कब्जा करेगा। दक्षिण चीन सागर में इसका कई देशों के साथ विवाद है, जहां ये बाकी देशों को समुद्री हक नहीं देता है। तो ये देखिए, ये शुरुआती दौर का चीन था। ये जो नक्शा दिख रहा है ये आज के चीन का है, ये आज के चीन के सारे प्रांत हैं। तो इन सभी को इसने अपने में सम्मर्ज कर लिया है और इन सभी पे ये अपने तरीके से डंडे के बल पे शासन चलाता है। तो दोस्तों, इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। Thank you.